नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं आशुतोष आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या अंतरराष्ट्रीय संगठनों की। वो सभी संगठन जो कहीं ना कहीं भारत सरकार से जुड़े हुए हैं या भारत सरकार उसका सदस्य है या भारत जो है उसका सदस्य बना है या बन चुका है। ये आपका दिल्ली पुलिस के लिए और अभी रिसेंट में जो भी एग्जाम आ रहे हैं उसके करंट के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आजकल सीधे प्रश्न पूछा जाता है इनमें से कौन सा संगठन जो है उसका सदस्य भारत कब बना या इनका जो आपका मुख्यालय है वो कहां पर उपस्थित हुआ। उम्मीद करता हूं आप वीडियो अंत तक देखेंगे और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के बीच में, ताकि उन्हें भी पता चल सके कि भाई इस टॉपिक को भी कवर करना है, क्योंकि अंतरराष्ट्रीय संस्थान जो है वो एक ना एक प्रश्न आपके एग्जाम में आते ही आते हैं, है ना। चलिए एक बार इस वीडियो में हम देखेंगे कि भाई कौन-कौन से ऐसे संस्थान हैं जो भारत या भारत जिनसे जुड़ा हुआ है और भारत सरकार जो है उसका सदस्य बन चुकी है। एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला जो संस्थान है दोस्तों, या सबसे पहला जो संगठन है वो आपका क्या है, आल्को, डबल ए एल सी ओ, ठीक है। अभी देखिए अफ्रीका के जो आपके संगठन हैं उन्हें थोड़ा सा आपका जो है टारगेट किया जा रहा है। उसका कारण यह है कि अभी भारत सरकार का जो है अफ्रीका के बीच में संबंध बहुत अच्छे चल रहे हैं और इसीलिए आपको भी प्रयास करना है कि भाई जो अफ्रीका से जुड़े हुए ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है, उनके बारे में थोड़ा सा ज्यादा आपका जो है आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन-कौन से संगठन है, कब भारत उसका आपका जो है मेंबर बना। तो ये आपका एशियन अफ्रीकन लीगल आपका जो है कंसल्टिव ऑर्गेनाइजेशन है। कैसा ऑर्गेनाइजेशन है? एशिया और अफ्रीका का आपका जो है लीगल कंसल्टिव, मतलब एशिया और अफ्रीका के बीच में आपका जो है जब भी कोई ऐसा लीगल कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो उसके लिए ये आपका एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है। इसकी स्थापना जो है दोस्तों वो कब की गई है? 1956 में। कब की गई है? 1956 में। भारत इसका मेंबर कब बना है? 26 अप्रैल 2000 को। कब बना है? 26 अप्रैल 2000 को। और सबसे बड़ी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर कहां है? इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। कहां है? दिल्ली में है। तो प्रॉपर आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा कौन-कौन से संस्थान जो महत्वपूर्ण संस्थान है हम उनकी चर्चा कर रहे हैं, है ना। तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। अभी वर्तमान अगर मेंबर्स की बात की जाए तो कितने देश इसके एट प्रेजेंट मेंबर हैं? 47 देश, ठीक है। तो पहला संगठन जो बताया वो है ए ए एल सी ओ, आल्को आप कह सकते हो, Asian African legal consultative organisation, ठीक है। आपका जो है आप इसे हिंदी में ऐसे समझ सकते हैं, आपका एशिया अफ्रीका विधि आपका जो है कंसल्टिव का मतलब आपका जो है या कहा जाए तो विचार या आपका जो है सुझाव, है ना, आपका विधिक सुझाव ऑर्गेनाइजेशन है या संगठन है। छप्पन में बना है, 2000 में आपका भारत इसका मेंबर बना 26 अप्रैल को। हेडक्वार्टर इसका कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। और मेंबर्स कंट्री कितनी है? 47, ठीक है। चलिए Next ADB Asian Development Bank. ये वही बैंक है दोस्तों जो एशियन डेवलपमेंट बैंक के नाम से स्थापित तो हुआ है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए तो शेयर रेशियो किस देश का है? चीन का है। और यही बैंक जो है ये बहुत बार न्यूज़ में आता है, क्योंकि चीन जो है जो भी लोन प्रोवाइड करवाता है अफ्रीकन देशों में, एशियन देशों में, श्रीलंका जैसे देशों में, पाकिस्तान जैसे देशों में, उसमें वो सबसे ज्यादा यूज किसको करता है? एडीबी को करता है, क्योंकि एडीबी में सबसे ज्यादा शेयर रेशियो किस देश का है? चीन का है। एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात की जाए दोस्तों तो इसकी स्थापना भी कब हुई है? 1956 में, सेम एज अ आल्को, है ना। इसमें इंडिया मेंबर कब बना? 2010 में इंडिया इसका मेंबर बना है। हेडक्वार्टर इसका कहां है? फिलीपींस के मनीला में। कहां पर? फिलीपींस के मनीला में आपका जो है इसका हेडक्वार्टर है। मेंबर्स कंट्री का कितनी है? 68 है, है ना। और ये जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है दोस्तों, ये कोशिश करता है कि जो एशिया के जो देश हैं उनकी जो इकोनॉमी है उनको सपोर्ट करने के लिए पैसा दिया जाए। तो एडीबी जो है इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए कुछ आपके कंस्ट्रक्शन वर्क्स जो है एशिया के देशों के, उनको सपोर्ट करने के लिए पैसा प्रोवाइड करवाता है। और हालांकि इसकी ब्याज दर थोड़ा सा ज्यादा होती है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से, लेकिन यह है कि भाई लोन मिलना ज्यादा जरूरी है, ब्याज अगर थोड़ा बहुत भी ऊपर नीचे है तो कोई दिक्कत नहीं। अब जैसे पाकिस्तान है और आपका जो है श्रीलंका है, इन्हें कोई लोन ही नहीं दे रहा है ना। अब अगर ब्याज दर बहुत हैवी भी होगी तो भी वो बेचारे लोन लेंगे क्योंकि उनका देश कोलैप्स हो रहा है। तो ब्याज दर कितनी भी ज्यादा हो, लेकिन अगर देश कोलैप्स हो रहा है तो फिर उसका मतलब क्या है, लेना तो पड़ेगा। तीसरा एएफडीबी, ठीक है, African Development Bank non regional members, मतलब आपका अगर देखा जाए तो ये बैंक किसका है? अफ्रीकन डेवलपमेंट से संबंधित है, लेकिन उसके रीजन के अलावा भी इससे दोस्त या मेंबर्स जुड़े हुए हैं। ये सिर्फ अपने अफ्रीकन देशों को नहीं जोड़ता, नॉन रीजनल मेंबर्स भी जोड़े जाते हैं। और इसमें आपका अगर स्थापना की बात की जाए तो 1964 में स्थापित हुआ है। इंडिया इसका मेंबर कब बना है? दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी, 1983, है ना। हेडक्वार्टर कहां पर है? ट्यूनीशिया के ट्यूनिस शहर में। कहां पर? ट्यूनीशिया के ट्यूनिस शहर में। मेंबर कंट्री कितनी है? 77। तो याद रखना है आपको एएफडीबी जो है या अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक जो है उसमें अफ्रीका के साथ साथ जो बाहर के देश हैं वो भी इसके मेंबर हैं। जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही रीजन के मेंबर हो। भारत इसका मेंबर है उन्नीस सौ तिरासी से। और इसमें आपका अभी एट प्रेजेंट कितनी मेंबर्स कंट्री है? 73। कितनी है? 73। चलिए नेक्स्ट एजी ऑस्ट्रेलियन ग्रुप या ऑस्ट्रेलिया ग्रुप, है ना। इसकी स्थापना जो है वो कब हुई है?
1985 में। कब हुई है? 1985 में। और इसके आपका इंडिया इसका मेंबर कब बना है? अभी एट प्रेजेंट रिसेंट में ही बना है, ज़्यादा समय नहीं हुआ है। 2018 में ही जनवरी 19 को भारत जो है एशियन ग्रुप का या सॉरी ऑस्ट्रेलिया आपका ग्रुप का मेंबर बना है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। कहाँ पर है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में आपका जो है इसका हेडक्वार्टर है। और आपके जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो अभी कितनी हैं? बयालीस, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया ग्रुप मतलब जो ऑस्ट्रेलिया की इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है। अब देखिए होता क्या है, ये संगठन क्यों बनाए जाते हैं? ताकि व्यापार को भी बहुत अच्छे से चलाया जा सके, क्योंकि आपको पता है कि एक डब्ल्यूटीओ ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, और ये जो डब्ल्यूटीओ ऑर्गेनाइजेशन है ये व्यापार को पूरी तरह से नियंत्रित करता है अपने सद, अपने जो सदस्य देश है। लेकिन अब क्या हो रहा है, बहुत सारे देश आपस में भी क्या कर रहे हैं, एग्रीमेंट कर रहे हैं, एमओयू साइन कर रहे हैं, memo, memorandum of understanding sign कर रहे हैं। दो देशों के बीच में ऐसा हो रहा है, जैसे भारत करता है, बहुत सारे देशों के बीच में एमओयू साइन कर रहा है। तो इस तरह से कई सारे ऐसे ग्रुप्स बन रहे हैं, संगठन बन रहे हैं जो आपके व्यापार, इकोनॉमी, इन सभी के लिए किया जा रहा है। तो ये ऑस्ट्रेलिया ग्रुप उसका एक उदाहरण है, 1985 में बना है, जनवरी 2018 में भारत इसका मेंबर बना। हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। अभी कितने मेंबर कंट्रीज हैं? 42 मेंबर कंट्री है। कितनी है? 42। चलिए next, Asian regional forum, the association of South East Asian nation, ठीक है, या कहा जाए तो एशियन आपका जो क्षेत्रीय संगठन है या एशिया क्षेत्रीय संगठन आप इसको कह सकते हैं। इसमें एशियाई देश जो हैं उनका जो साउथ ईस्ट है, है ना, मतलब दक्षिण पूर्वी जो है उनका आपका संगठन है एक प्रकार से। भाई एशिया की अगर बात की जाए तो दक्षिण पूर्वी मतलब आपका ये म्यांमार, थाईलैंड, बर्मा, इंडोनेशिया, ये सभी जो आपके देश आते हैं, इन सबको दक्षिण पूर्वी, भारत को भी इसमें रखा जाता है, है ना, क्योंकि हम भी दक्षिण और पूरब के हिस्से में ही आते हैं। तो ये जितने देश हैं उनको एशियन रीजनल फोरम या एशियन आपका या एशिया क्षेत्रीय संगठन के रूप में देखा जाता है। इसमें इसकी स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सड़सठ में की गई है। इंडिया इसका मेंबर कब बना? उन्नीस सौ छियानबे में बना है। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? इंडोनेशिया जकार्ता में। कहाँ है? इंडोनेशिया जकार्ता में। मेंबर कंट्री अभी <coughs> सॉरी एट प्रेजेंट इसके कितने सदस्य देश हैं? 27 सदस्य देश हैं। कितने हैं? 27। तो अगला आपका संगठन कौन सा है दोस्तों? बिम्स्टेक, या कहा जाए तो भारत का भारत के पास का जो क्षेत्रीय संगठन है, जिसमें भारत के आसपास के जो देश हैं, जैसे भारत हो गया, आपका श्रीलंका हो गया, आपका जो है भूटान हो गया, ये सारे आपके जो देश जिससे जुड़े हुए हैं। बे ऑफ बंगाल आपका जो है initiative for multi sectorial technical and economic cooperation, BIMSTEC, है ना। इसका फाउंडेशन कब हुआ है? उन्नीस में हुआ है। इंडिया इसका मेंबर कब बना है? 2009 में बना है। कब बना है? 2009 में बना है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ढाका, बांग्लादेश में। टोटल कितने मेंबर हैं? सात मेंबर हैं, है ना? भारत के आसपास के जो देश हैं, वो सात मेंबर आपका क्या है? बिम्स्टेक के सदस्य माने जाते हैं, है ना? स्थापना कब हुई है? संतानवे में। इंडियन मेंबरशिप 2009 आपका हेडक्वार्टर ढाका, बांग्लादेश और कंट्री कितनी है? सात। अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो जब हम बनाएँगे इसी टॉपिक से संबंधित तो उसमें हम एक एक संगठन लेकर उसके जो सदस्य देश हैं, जिनमें संख्या थोड़ी कम है, उनको लेकर हम जो है एक और वीडियो बना लेंगे। तो ये हो गया आपका BIMSTEC. Next F A O food and agriculture organisation of the United Nation. अब जो देखिए यूनाइटेड नेशन जो आपका संगठन है, है ना, जिसमें एक सौ तिरानबे आपके देश हैं, उस यूनाइटेड नेशन की अगर बात की जाए तो देखिए उसमें जो सदस्य देश हैं उनके बीच जो व्यापार होता है वो एग्रीकल्चर से संबंधित होता है। एग्रीकल्चर का भी तो ट्रेड किया जाता है ना, एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट का ट्रेड किया जाता है। तो एग्रीकल्चर से संबंधित आपका जो है उसे संभालने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है फ़ूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ताकि वो प्रोडक्ट की क्वालिटी को देख सके, है ना, और उसके व्यापार को आगे बढ़ा सके। तो इसके आपका जो है स्थापना कब हुई है? 1945 में हुई है। इंडिया इसका मेंबर कब बना है? 1945 में ही बना है, साथ में ही 16 अक्टूबर 1945। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? रोम, इटली में है। और इसके मेंबर कंट्रीज कितने हैं? एक सौ चौरानबे देश जो है वो इसके मेंबर्स हैं। कितने? एक सौ चौरानबे देश। ये किसके अंतर्गत काम करता है? यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत या संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत काम करता है। ठीक है, चलिए next I A E A, international atomic energy agency. ठीक है, और इसका प्रमुख काम क्या है? एटॉमिक एनर्जी से जुड़े हुए जो देश हैं, जिनके एटॉमिक रिसर्च चल रहे हैं, एटॉमिक प्लांट चल रहे हैं, उन सभियों को देखते रहना कि भाई कहीं एटॉमिक एनर्जी को न्यूक्लियर एनर्जी में तो नहीं बदला जा रहा, न्यूक्लियर बम में तो नहीं बदला जा रहा, क्योंकि आपका अगर आप विश्व में देखेंगे तो न्यूक्लियर आपका जो है उसे पूरी तरह से बढ़ाने की ऐसी कई संधियां की गई हैं जिससे न्यूक्लियर जो आपकी वॉर हेड्स हैं, है ना, न्यूक्लियर जो बम्स हैं, उनको ना बनाया जाए, ज्यादा से ज्यादा जिनके पास है उन्हीं के पास रहा है, उसके बाद और किसी के पास ना पहुंचे परमाणु बम। तो इन सभी चीजों को देखते हुए भाई न्यूक्लियर एनर्जी सिर्फ परमाणु बम में तो उपयोग होती नहीं है, उसके साथ साथ आपका जो है रिन्यूएबल एनर्जी की तरह आपका कई देश इसका उपयोग कर रहे हैं, जैसे भारत, भारत में बहुत सारे परमाणु संयंत्र हैं जिनसे बिजली बनाई जा रही है। तो उन सभी चीजों को देखते हुए एटॉमिक एनर्जी के लिए एक संस्थान बनाया गया है, उन्नीस सौ सत्तावन का बना हुआ है जब से एटॉमिक की रेस चालू हुई। भाई 45 में पहला बम गिरा और उसके बाद रेस चालू हो गई थी यूएसएसआर और यूएसए के बीच में, है ना, तो तभी इसकी स्थापना की गई उन्नीस सौ सत्तानवे में, सॉरी संतावन में। इंडिया इसका मेंबर उसी समय से ही है, जुलाई 16 से। इसका हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रेलिया में, है ना, कहाँ? वियना ऑस्ट्रिया आपका जो है वहां पर, हाँ ऑस्ट्रिया है। नेक्स्ट, इसके मेंबर कंट्रीज कितने हैं? 175, है ना, तो हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया है, ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है। और मेंबर कंट्रीज कितनी है? 175, ठीक है, चलिए Next IFC International Finance Corporation International Finance Corporation जो है, ये बना है आपका कब? 1956 में। इसका जो हेडक्वार्टर है, वो वॉशिंगटन डीसी में है। भारत इसका अभी तक मेंबर नहीं है, ठीक है? और मेंबर्स कंट्री कितनी है? 186 कितनी कंट्री है? 186 कंट्री आपका जो है इसका मेंबर है। इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के नाम से जाना जाता है। वित्त प्रवाह या कहा जाए तो बैंक की तरह काम करता है। जो आपके सदस्य देश हैं, उनको पैसा प्रोवाइड कराता है, मनी प्रोवाइड कराता है। Next OPCW Organisation for the Prohibition Chemical Weapons है ना? अब क्या हुआ था कि आपका जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था ना दोस्तों तो हिटलर के ऊपर ऐसा आरोप लगाया गया था कि हिटलर ने बहुत सारे केमिकल वेपन्स भी बनाए हैं ताकि जनसंख्या के खाने में और पानी में मिलाकर उसे एक साथ ही समाप्त कर दिया जाए, है ना? और आज भी अगर आप देखेंगे तो अभी आपका सीरिया और इन सब जगहों पर जहाँ पर आतंकवादी घटनाएँ हुई हैं, वहाँ पर कई बार ऐसे आरोप लगे हैं कि उन्होंने आपका जो है केमिकल आपके जो वेपन्स है उनका इस्तेमाल किया है एक बड़ा जेनोसाइड करने के लिए, एक बड़ी जनसंख्या को मारने के लिए। तो जिस तरह से न्यूक्लियर बम आपका जो है पूरी मानव जाति के लिए नुकसानदायक है, उसी तरह के केमिकल वेपन्स भी नुकसानदायक हैं। उदाहरण के लिए अभी जो कोरोना आया था, कई लोग कह रहे हैं कि भाई ये नेचुरल वायरस था, कई लोग कह रहे हैं कि इसे आपका जो है वुहान लैब से छोड़ा गया था जानबूझ के। तो अब अगर आप सोचें, अगर ये वास्तविक रूप में छोड़ा गया होगा तो पूरे विश्व की जनसंख्या को उसने कितना भयंकर प्रभावित किया, है ना। अब आप सोचें अगर ऐसे ही दो चार और वायरस बने तो फिर तो काम ही हो जाएगा, फिर तो पूरा ये जो संसार चल रहा है उसमें तो मनुष्य बचेंगे नहीं, जानवर, बकरियाँ, भेड़ यही बस बचेंगी, है कि नहीं। तो इसमें आपका जो है प्रोहिबिशन फॉर केमिकल वेपन्स, इसकी स्थापना हुई उन्नीस में। इंडिया इसका मेंबर कब बना? उन्नीस सौ तिरानवे में, 14 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में। हेडक्वार्टर इसका कहां पर है? हॉग में या नीदरलैंड में। और इसके मेंबर कंट्रीज कितने हैं? एक सौ तिरानवे। कितने हैं? एक सौ तिरानवे, ताकि केमिकल वेपन्स जो है ना उनको रोका जा सके। नेक्स्ट सार्क है ना, या South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC South Asian Association for Regional Cooperation, और इसकी स्थापना हुई है 1985 में। और इंडिया भी इसका मेंबर कब बना है? 8 दिसंबर 1985 को। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? काठमांडू नेपाल में। कहाँ है? काठमांडू नेपाल में। और इसमें मेंबर कंट्रीज कौन है? भारत के आसपास, भारत, पाकिस्तान, ये सभी इसमें आपका जो है आठ जो देश है भारत के पास के, वो मेंबर कंट्रीज हैं किसकी? सार्क की। स्थापना पचासी, भारत मेंबर बना पचासी में, हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है और मेंबर कंट्रीज कितनी है? आठ, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
S A C E P S A C E P या South Asian Cooperation Environment Programme मतलब साउथ आपका जो एशिया है, दक्षिण जो एशिया है, उसमें जो एनवायरमेंट प्रोग्राम है, उनको चलाने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है 1982 में। इंडिया इसका मेंबर नहीं है, हेडक्वार्टर इसका है कोलंबो श्रीलंका में। मेंबर्स कंट्री कितनी है? आठ। कितनी है? आठ, है ना? तो आप जिसमें भारत नहीं है आप उन्हें स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन आजकल टारगेट में कुछ भी आ सकता है, है ना? ये भी आ सकते हैं, ये भी आ सकते हैं, तो टारगेट के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा, चीजों को समझना पड़ेगा, है ना? चलिए next, SCO Shanghai cooperation organisation, और ये अभी के लिए थोड़ा महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि मई 2023 में इसकी मीटिंग होने वाली है कहां पर? गोवा में, भारत में, है ना। और इसमें आपके आठ मेंबर्स हैं, इसमें भारत भी है, पाकिस्तान भी है, या शांघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसमें चीन भी है, इसमें रूस भी है, इसमें आपका कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ऐसे करके आठ देश हैं आपके। फाउंडेशन इसका कब है? उन्नीस सौ छियानवे में। इंडिया इसका मेंबर कब बना है? 2017 में। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? बीजिंग, चाइना में। और टोटल मेंबर कितने हैं? आठ। और इसकी 2023 में मीटिंग कहाँ होने वाली है? आपके गोवा में इसकी मीटिंग होने वाली है। और यही भारत और पाकिस्तान के बीच में एक बहुत ट्रिगरिंग पॉइंट है, क्योंकि पाकिस्तान अभी जो है जम्मू कश्मीर के मुद्दे को लेकर internationalorganisations में जा रहा है, भारत की बेइज्जती कर रहा है, भारत के बारे में बुरा बुरा बोल रहा है। और अभी पाकिस्तान में बाढ़ की स्थिति आई है, बहुत ज्यादा पाकिस्तान में नुकसान हुआ फ्लड के कारण, अब उसकी इकोनॉमी भी कोलैप्स हो रही है। अब मजबूरन भारत सरकार ने तो इन्विटेशन भेजा है, अब पाकिस्तान सरकार अगर इन्विटेशन स्वीकार करती है तो वो भारत आएगी, और जब वो भारत आएगी तो स्वाभाविक बात है भारत सरकार आपका बदला तो लेगा लेगा, है ना। जो वो आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में वर्तमान पाकिस्तानी आपका जो आपके विदेश मंत्री हैं बिलावल भुट्टो साहब, है ना, तो वो जो वहां पर कर रहे हैं वो जब यहां आएंगे तो स्वाभाविक बात है भारत में भी वही होगा। चलिए नेक्स्ट, यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने के बाद, है ना, आपका ऐसा माना गया कि भाई अब युद्धों का समय खत्म। आपका जैसे अभी वर्तमान भारत सरकार ने कहा कि भाई अब लड़ाइयों का समय खत्म हो गया, बहुत लड़ लिए, दो विश्व युद्ध लड़ लिए और आपका जो है बहुत खून बहा लिया, करोड़ों लोगों को मार दिया, खूब संपत्ति झोंक दी, अब इसको बंद करना है। अब लड़ाइयां होंगी तो वैचारिक लड़ाइयां होंगी और वो यहां बैठकर टेबल में होंगी। तो आपका जो है 1945 में इसे बनाया गया। इंडिया इसका मेंबर 30 अक्टूबर 1945 मतलब स्थापना से ही है। हेडक्वार्टर इसका कहां पर है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके मेंबर कंट्रीज कितनी है? 193। कितनी मेंबर कंट्रीज हैं? 193। और देखा जाए तो अभी वर्तमान में सबसे ज्यादा शक्तिशाली अगर कोई संगठन है, है ना, जो विश्व में बहुत आपका जो है पावरफुल अपनी पोजीशन रखता है, तो उसमें से एक नंबर आपका किसका आता है? यूनाइटेड नेशन का आता है, संयुक्त राष्ट्र आपका जो संघ है उसका आता है। क्योंकि विश्व के लगभग लगभग हर मामले में ये उपस्थित रहते हैं महोदय, हर चीज में इनकी शाखाएं उपस्थित रहती हैं, ये नहीं रहेंगे तो इनकी ब्रांचेस वहां उपस्थित रहती हैं।
चलिए next UN AIDS United Nation Programme on HIV and AIDS है ना? एचआईवी आपका जो एड्स की जो बीमारी है, उसके लिए आपका एक और संगठन है यूएन एड्स इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ चौरानबे में, इंडिया इसका अभी मेंबर नहीं है। न्यूयॉर्क में इसे स्थापित किया गया है। मेंबर कंट्रीज़ कितनी है? 193 कितनी कंट्रीज़ है? 193 है ना? चलिए। नेक्स्ट भाई प्रॉपर आप लोग नोट्स बनाते चलिएगा, क्योंकि नोट्स बनाएँगे तभी ये चीज़ें काम में आएँगी, क्योंकि एक वीडियो में ही आपके ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण संगठन हो रहे हैं और आपको डेट पता चल रही है, करंट मेंबर पता चल रहे हैं, भारत मेंबर कब बना वो भी आपको पता चल रहा है है ना? यूनेस्को की बात की जाए, UNESCO, United Nation Educational and Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई है? 1946 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर देखा जाए तो लंदन यूके में है। मेंबर्स इसके कितने हैं? 195 है। इंडिया भी इसका मेंबर है, यहाँ पर उन्होंने लिखा नहीं है लेकिन कोई बात नहीं भाई। यूनेस्को जो है, भारत में बहुत सारी ऐसी साइट्स हैं जिसको यूनेस्को जो है विश्व धरोहर के हिसाब से, हेरिटेज के हिसाब से आपका जो है उन्हें चिन्हित करता है, नोटिफाई करता है। तो भारत जो है आपका इस संस्था की स्थापना कब हुई? 1946 में। आपका हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन यूके या यूनाइटेड किंगडम कह सकते हैं। मेंबर कंट्री कितनी है? 195, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है W H O World Health Organization. Corona के समय इनको बहुत याद किया गया। क्यों याद किया गया? उसका कारण यह था कि जब विश्व में कोरोना फैल गया, ये इन्होंने माना नहीं कोरोना वैश्विक पेंडेमिक है, बीमारी है, और जब बहुत ज्यादा खतरनाक हो गया तब इन्होंने कहा कि हाँ भाई बीमारी तो है, है ना। और इसीलिए कहा जाता है कि भाई डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना के समय पर आपका जो है बहुत सटीकता से और बहुत अच्छे ईमानदारी से काम नहीं किया, क्योंकि अगर करता तो हो सकता था कि पेंडेमिक आपका जिस तरह से उसने विकराल रूप धारण किया वो वैसा नहीं धारण करता। स्थापना हुई है 1948 में, है ना। 12 जनवरी 1948 को भारत इसका मेंबर बन गया है। हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। टोटल मेंबर कितने हैं? एक सौ चौरानबे देश। कितने देश हैं? एक सौ चौरानबे देश किसके मेंबर हैं? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, है ना। चलिए next PCA, Permanent Court of Arbitration, Permanent Court of Arbitration foundation है इसका 1899। इंडिया इसका मेंबर कब बना है? 1899 में। हेडक्वार्टर हॉग नीदरलैंड में है। टोटल कंट्रीज कितनी है? 122 है, है ना। आर्बिट्रेशन का मतलब क्या है कि भाई अगर आपका जो है किसी भी तरह से दो देशों के बीच में कोई ऐसे लोग हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है या आपका जो है उसके ऊपर किसी तरह का आपका जो है अत्याचार जैसे संबंधी कोई कार्य किया जा रहा है, तो उसमें आपका जो है ये संगठन काम आता है। और इसकी स्थापना 1899 की है। इंडिया इसी समय से मेंबर है। हेडक्वार्टर नीदरलैंड में है और मेंबर कंट्रीज कितनी है? 122। कितनी है? 122, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए तो नेक्स्ट है MTCR missile technology control regime है ना? भाई, क्योंकि अब आजकल मिसाइल जो है उसकी टेक्नोलॉजी बहुत अलग अलग हो रही है है ना? लेजर गाइडेड मिसाइल, दुनिया भर की आपका जो है बैलिस्टिक मिसाइल और इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल, बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं जो बनती जा रही हैं। तो इन मिसाइलों को कंट्रोल करने के लिए भी एक रिजीम बनाया गया है, उन्नीस सौ सतासी में स्थापित हुआ है। भारत मेंबर बना है इसका कब? 2016 में, 27 जून 2016। हेडक्वार्टर कहां पर है? जापान में है। टोटल मेंबर इसके कितने हैं? 35। कितने मेंबर हैं? 35। नेक्स्ट, नॉन एलिगेंट मूवमेंट, है ना, और इसे अगर देखा जाए तो गुट निरपेक्ष आंदोलन के रूप में भी आप जान सकते हैं इसको, है ना। ईयर स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस, इंडिया इसका मेंबर कब बना? 1961। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? जकार्ता, इंडोनेशिया। और टोटल मेंबर कितने हैं? सत्रह। कितने मेंबर हैं? सत्रह मेंबर हैं। नॉन एलिगेंट मूवमेंट का मतलब क्या है कि भाई हम किसी एक आपके गुट में शामिल नहीं होंगे। उस समय वो अमेरिका और रूस के बीच में जो चल रहा था ना शीत युद्ध, उस शीत युद्ध में दो गुट बन रहे थे कि भाई या तो रूस के समाजवादी की तरफ हो या आपके अमेरिका के पूंजीवादी की तरफ हो। तो इन्होंने कहा भैया हम किसी की तरफ नहीं, हम अपने विकास की तरफ है, है ना, ना हम इधर हैं ना हम इधर हैं, हम दोनों के बीच में है। तो ये मूवमेंट था और सैंतालीस से स्टार्ट हुआ था ये ग्रुप, और इसमें इंडिया मेंबर बना उन्नीस सौ इकसठ में। इसका हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है और टोटल मेंबर कितने हैं? सत्रह, है ना। तो यहां पर आपका जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशंस की जो डेट है, इंडिया का मेंबर बना, वो चीजें आपको मैंने बताई। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसी और बहुत सारी वीडियोस के लिए और क्लासेस के लिए आप the dignity channel से जुड़ सकते हैं और वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।